नमस्कार मित्रानों में क्रोष्णा पेशे तुम्स स्वागत करतों अपले मारा अठे प्रोग्रामर ये यूट्यूब चानल वर्दी आच्या लेक्षर मदे आपन बानार होथ स्ट्रिंग लाइबररी फंक्षन्स पन या अब दर चीजगा लेक्षर पाहले देचा मदे आप पाहले लेक्षर नस्तिल तर नक्की पहां हाले डिस्क्रिप्शन मदे तेचे लिंक दिले लिया है तर या लेक्षर मदे आपन पानार होथ कि स्ट्रिंग लाइबररी फंक्षन्स जेके से ने अपले ला स्ट्रिंग डॉट्ट यच्छा हेडर फाल मदे प्रोवाइड के ल अरफ तर यका यूजर् डिफानट फंक्षन अत्टे आपन शवत्ता लिजीता सतुमझे ईजराइड करता सतु शेक्टि असे असे चनल डिस्प्ले आसील हीड असेल सब्साक्त आसील्थ सब्सेट असेल्थ्प्ड्र चियल्च असेल्थ येचे देफिनेशन स्वत्ता देख एचाऊको तरतन ब्रिंट एपानी स्कैन डिकेब के मदिंद स्कर्वार्पार्फशन जया है, त趣 अनवती नमबर अपी ऐढरकर करूशकतो इन C language string.h header file supports all string functions ठीक है तरती function यूज़ करने से ते अपलेला क्या करो लगते कि फक्त त्या function जे provide के ले तेला call देव लगतो और ते चीचे का parameter असे ते parameter अपलेला pass करावे लगते by using these string functions we can perform operations on given strings मंचे जे function आपलेला string.h header file मदे provide के ले तेला सापन लाइबरेरी functions मनतो तर दे functions आवा पर कुरना आपन काई करो शकतो कि number of operations string वरते करो शकतो following functions provided by string.h header file तर पहला है strlen तर जावेस आपन काई करतो strlen है library function अनि तर आपलेला एक particular string pass कर लगती जेचे आपलेला length calculate करा जाए ठीक है आपलेला एक काई तर इंटीजर value आए तर आपलेला एक का पर्टिक्लर इंटीजर variable मनते store करून गहवी लगते नेक्स्ट आई strcpy string copy एक अधी string आपलेला दुश्टर स्ट्रिंग मनते जावेस copy करा जासते तर आवेस आपन काई करतो strcpy है function तर एच्छा मनते काई होतो जी आपन काई source string आसे ती destination string मते copy के लिजाते अजे जावेस copy के लिजाते त्यावेस destination मते आणी source मते एक दोनी मते काया सिल की सेम string आसते सपोज मना मारा टी प्रोग्रम मती स्ट्रिंग आई जे कि मी source चा string मते store के लिए ठीके तर जावेस मारा टी string जर दुश्रा string मते जर copy करा चासेल दुश्रा string variable मते copy करा चासेल त्र कायूज करना अपन strcpy नेक्स्ट आहे strcat जावेस मालाग दून string concatenate करा चासे त्यावेस कायूज करना strcat त्रहेस माते काय के लिजाया फर्स्ट स्ट्रिंग और second string हाद दून एक मेकान जोड लिजातेल कान्काटनेट के लिजात चासेल तो फर्स्ट स्ट्रिंग मते स्टोर केला जायल स्ट्र CMP जावेस अपनला दून स्ट्रिंग कंपेर करा चासेत दून स्ट्रिंग इक्वाल आहेद काना है अपनला चेक करा चासेत त्यावेस काय विज करतो फर्स्ट स्ट्रिंग और दून स्ट्रिंग पास करावे ल मंज़ेज 0 रिटेन करेल तर तहाने 0 रिटेन केला तर 2 इस्टिंग equal है और इस ताइज दोन जिरो वैल्यू जरेकन करूशकतो नेक्स्टा है str rav जूज़ आपलेला इकानग रिवर्स कराई चासते उन्टै दीशिन प्रिंट कराई चासते त्यार है आपन चाहिए तो str rev हे function तर तेला अप्ले ला string पास कर रहा लागती जेके अप्ले ला reverse कर रहाए चे सपोज माझे string आहे functions ठीक है तरी functions string में त्या str rev function ला पास के रहे तर काय विलकी माला थी complete string reverse करना मिले reverse मांज़े कर सा s n o i t c n u या अशा पाद देन complete string काय के लिजाल reverse के लिजाल by using str rev function str lwr एकादी string दर आप ला ला lower case में दे convert करा चासेल ठीक है तर दिले लिजी string आप पर केस में आसेल कि वह काही तेचा मतले characters है आप पर केस में आसेल तर दी complete string आपन लोवर केस में से convert करो शकतो by using str lwr function तर आपने लाती string पास कर वह लाकती जे के अपने लोवर केस में convert करा चाहे और ने नेक्स्ट आहे str upr दे लिजी string आप पर केस में दे convert करा जासेल तर आपन काय उस करतो str upr जैसे lwr में आपने काया करतो कि string लोवर केस में convert करतो तर आपने str upr में स्ट्रिंग अपर केस में convert करतो तर वन वाई वन आपन वित एक्जांपल पहुया पहलिया है string length तर आपने मनतो str len ठीक है तरहे function यूज करो ना आपने काय करतो कि एका particular string ची length calculate करतो इस function returns the length of given string जा आपन string टे है str len function लोवर के लिला है ते ची length आपने रा calculate करून दिली जाई length of the string return by str len function is integer value मझे जी का string तर रिटन के लिला है तर ती काया से ल तर integer value है मझे जा string ची लें दासे तर ती काया से ल तर ती काया से ल आपने रिटन के ले जाल ने ती काया से ल इंटीजर value असे ल इस function डेजन्ट काउंट नल कारक्टर तर नल कारक्टर मंझे काई जे क्या आपला string चा एंड स्पेसिफाई करता ठीक है अपने पर्टिकुल स्ट्रिंग चा एंड सांगा जासे ल तर कायोश करतो नल कारक्टर जे क्या है अपने इंटीजर value रिटेन करना रहे ठीक है अपने आपने आपने इंटीजर वेल्यू रिटेन करना रहे ठीक है मूना आपने इंटीजर टाइपचा एलियू रियाण हा वेर्यवल गहतला इस इकउल टूला असाइण केला तर जिरोला काहा दीकुलेर करती हो जाविज किस र्यetrीकां काई ल म यह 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 वेरियवल मदे स्टोर हुए नंतर यूजर ला मेंसेश प्रेंट के लागी एंटर ती स्ट्रिंग यूजर ने स्ट्रिंग एंटर केले आपन कशा मदे स्टोर केरूंगे इतली इस्टियार मधे तर गेटेस फंक्षेनस आपार कुरों तुस है आपना स्कैने की यूजर करतो तो त्या अपने चे पहले ला है तर डिटेल मदे आपन पाइच ओ देचल लिंक है देली ला है तो पाउशकता तर गेटेस काया केले कि आपने यूजर ने इंटर केले स्ट्रिं के रिट करेल आणि str मदे store करेल next alien is equal to str alien of str नंचे str alien है function लापन काई केला str history pass के लिए जैचे आपलेल लेंथ calculate कराई चाहिए आणि str मदे काया तर यूजर ना enter के लिली string ठीक है आणि alien मदे जो result आसे तो result काई केला जायल store केला जायल मैंजे इंध्रिवडी का लेंथ आसे लिए ची लेंथ store के लिए चाहिए प्रेंथ आप लेंथ आप स्ट्रिंग के लिए परसेंड दी ठीक है अपले इंटीजर वैल्यू आहे मनों ती प्रेंट करने सेड़िया आपकाय उसके लें परसेंड डी आणि alien ठीक है जेचा मदे अपली लेंथ श्टोर आहे आउट्पूट मदे भगू सकतो एंटर दी स्ट्रिंग यूजर ले मेसेज प्रेंट के लिए यूजर नी माराथी प्रोग्राम मेरी स्ट्रिंग एंटर के लिए अंतर नेक्स्ट लाइनल आपकाय के लिए कि तेचे लेंथ दे काल्कुलेट के लिए यह लियान मदे स्टोर के लिया अनिती प्रेंट के यह लिए यह न है function नेक्स्ट आहे string copy एक particular string आप लेला दुशेरा string variable मदे जाए यह इस copy का रहा चासते ते यह उसका यूज करता आपन strcpy हे function तर इस function copies the source string into destination string और जे source string का आएसल कि जैचा मद है user ने इंटर के लिए string आसे को और store के लिए string आसल और destination string मंजे का जैचा मद है आप लेला कि particular string copy का रहे चाहे क्यों और store का रहे चाहे example मदे पहुशकतो character चे दोन आरे declare के लिए str आणी str बन दोनीची 3030 इसा है specify के लिए str का साटी के लिए user ने एंटर के लिए string जाहे ती store करना साटी user ला message print के लिए एंटर दी string आनि इती string read के लिए आप लेकर चाहा मदे str या character आरे मदे ठीक है तीचान अंतर str cpy ये function call के लिए जिचा मदे str1 आणी str या दोनी श्रिंग पास के लिए मा काई के लिए जाल की str मदे जी string पास के लिए तरती string काई के लिए जाल str1 मदे store के लिए ठीक है आनि str1 आपन प्रेंट के लिए तर आपले ला जेका str मदे string आ है तेज आहास सेम आउट्पूट में आ रहे आउट्पूट मदे बगूशकतों यूजर ला message print के लिए एंटर दी string यूजर आपने खाली str1 print के लिए तर आपले ला same result बेट ला string is माराथी programmer ठीक है तर आपले string copy कराया चाहे तर आपन कायूश करतो strcpy function next आहे string concatenation जोड़ से अपले ला दोन string एक मेकारना concaten कराया चाहे जोड़ाय चाहे तर आपन string concatenation ठीक है तर इस function is used to concatenate two strings मैंजे दोन string एक मेकारना जोड़ने साथी काया के लिए जाता sdrcat है function use के लिए जाता string one and string two concatenated and result is stored into string one ठीक है तर string one मदे माझे एक पर्टिकुलर string आशेल जासे की मराथी और string two मदे एक string का है programmer तर दोन string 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 one मदले मराथी और string two मदले programmer या दोन string एक ने कारना connect के लिए जातील आनि जोगा result आसेल तो result काशा मदे store के लिए जाल string one मदे दर आपन string two print के लिए तर आपले ला तो result जो आपन result जो आहे तोर तो accurate result बेटना नहीं जेजी string आपन store के लिए उती programmer तेस बेटनार आपन string one जर प्रिंट के लिए तर आपले ला माराथी programmer एक दोनी एक ने काना connect net के लिए string मिले जेके example मदे बोगुशकत आपन दोन character आरे equivalent के लिए चनँत्तर एंच्चर स्ट्रिंग ऐंसेकंड सेकंड सेंग तर दोनी string strs ए स्ट याने strc at फंक्शन कॉल के लिए त renovation के लिए सबसें आतीग अड़िकापन रिजल्टा जो है तो षटी अर्मधे फ्तोर वह झाला जाए काली प्रिंट के मांपत्स फम्वस पाइगापन इस इस्टी अर ऑपन्परिंट के मेवले बुताई पर्पाइगा wages कनेक्ट के लिया आणि तो रिजल्ट जो हे तो फर्स्ट स्टेइंग में स्टोर जाला जो किया आपन। पृंट के ला दोने । कांकेर नेट जहलेला नेक्स्ट आ है string compare जाइवस आपना दोन श्रिंग कंपेर करा चास्ते तो यह यह आपन काई उसकर तो string compare यह function तरह जापना तो strcmp this function is used to compare two string don't string equal है तो चेक करने साथ है आपन strcmp function यूज करता आने ते काया करते तरह आपलेला integer value return करते मंज़े दोन string equal है तरह आपलेला 0 की value काया की लिजाल return की रिजाल अन्डोन string जरी equal नस तरह आपलेला non zero value काय की लिजाल return के लिजाल this function compares two strings and return zero if both strings are equal जाद दोन string equal है तरह आपलेला zero return के लिजाल तरह एक्जाम्पल मदे बावशकतो दोन character रहे डिकलेर के लिए दोन string एंटर करोंगे इतले है ठीक है str1 मदे आने str1 मदे दोन string store के लिए और हाली inter c is equal to तरह c काय है तर integer आहे ठीक है integer टाप चाव वेरिवल आहे integer टाप चाहा तरह आपले एस्टेर cmp काय है रिटेन करते तरह इंटेजर वैल्यू जिरो कि वा नॉन जिरो ठीक है त्या मदा पंग काय है integer c c हा वेरिवल जैचा मदे आपला result store होना रहे अंतर str cmp function काल के ला आने तेला दोन string पास के लिए str आनी str1 जर str आनी str1 है दोन string जर इक्वाल आसतेल तरह काय रिटेन के लिए जाए 0 otherwise non-zero value इव खली चेक केला if c is equal to equal to 0 जर c ची वैल्यू ही 0 आसेल मैंजे त्या function आपलेला जर जर 0 return के लिला आसेल तरह काय मनार आपन बोथ strings are equal and 0 return नाए केला मैंजे दूसरी स्कुन तरह value return के लिए तरह आपन काय मनार strings strings are not equal output मध्या आपन पहुशकतों कि enter first string जुजर कोड़न फर्स ट्रिंग एंटर करून गेतली माराथी enter second string second string एंटर करून गेतली programmer तर माराथी आने programmer है चमाती जेका characters आते completely different आयत मैंजे दोनी स्रिंग काय तर different आयत मगा आपला output काय सतना है obviously strings are not equal मैंजे माराथी आनी programmer है दोनी स्रिंग काय नहीं यह तर equal नहीं यह तर दोनी कड़े programmer programmer क्यों माराथी माराथी आस लासता तर दोनी स्रिंग आपन equal है मन लासता पन दोनी स्रिंग काय तर equal नहीं है तर आपला देना non zero value return के लिए जी दोनी स्रिंग equal नहीं है तर स्रिंग comparison साथे आपन strcmp है function यूश करतो next आहे string reverse तर delay string का आपला है reverse कराय चासिल ठीक है तर delay string का आपला है completely reverse दिसने ज़र पिंट कराय चासिल तर आपन काय यूश करतो strrv है function इस function is user to reverse the given string देनी स्रिंग reverse करने साथे आपन strrv है function यूश करतो तर example मदे पहुशक्तो character है केतला str user कुट इंटर स्रिंग करून केतली str and इती string काशल पास के लिए आपन strrv है function तर इत पहुशक्तो की print या function मदे strrv है function call के लिए function तर फंक्षन स्य लेक्चर मदे सांगितला होता कि तुम्ही throughout program कुटून ही function ला call देवुशक्ता मंजे main मदुन call देवुशक्ता ठीक है क्यों दूसर्या function मदुन call देवुशक्ता क्यों print function मदो पन call देवुशक्ता देवुशक्ता ठीक देवुशक्ता ठीक है क्यों print function मदून strrv function ला call देलेला है अनि त्याला माराटी चा reverse आए तर आशी स्ट्रिंग जैवुशक्ता रिवर्स कराया चाहते जैवुशक्ता आपन क्यायुशक्ता करतो strrv ठीक है नेक्स्ट आहे string lowercase जैवुशक्ता देलेला देलेली स्ट्रिंग ही lowercase मदे convert कराया चाहते अबन्जे देचा मदले काही character सास्थेल क्यों complete string जैव अपने केस मदे आचाहले आपने लारा ती जैवर्स करतो strlwr हे function दिस function इस तो कानवाट दी गिवन string इन्टू lowercase example मदे पावशक्तो str character आ रहे गेतला अंतर enter the string string enter करूंगे अतली str me do lowercase string is %str e-lwr str str वाँ अंजी str e-lwr ला आपनजी user code enter के लिफ्ट्रीं काये ती string काये के लिफ्ट्रीं किली पास के लिफ्ट्रीं काये के लिफ्ट्रीं अपने दिली स्ट्रीं की lowercase मदे convert करूं दिल आनि आपन directly तर आउट्पूट मदे पाउशकता आपन एंटर धी ट्रेनिंग तर डियनिंग है कंप्लेटी अपर केस मदे आए तर आपने ऐला काया कर चाहिं लोवर केस मदे कनवर्ट कराया चाहिए ते अपने आपन फांक्षिंचन यूज के ला खाली प्रेंटे के लिए लोवर्केस स्ट्रिंग इस तर अपने अपर चेस मध्य लोवर्केस मद्य थे तर अपने लोवर्केस करणा देला देलेढ तर अपने अपने यूस करतों त्यास प्रमाणड जर आप लेला string आपपर केस मदे convert करा है जासे delay string तो आपन काई उसकर तो hdr upr जे function काई करेला आप लेला delay string ही आपपर केस मदे convert करूँ दिल जो जा मसले काई character आसतील क्यों complete character, complete string आप लेला हे आपपर केस मदे convert करूँ दिली जायल इस function is used to convert the given string into uppercase तर example मदे पहुशुकत आपन character चाहे आरे गेतला str कि जची size 30 दिली तर चाना अंतर enter the string user कोड़ून string enter करून गेतली आनि by using get as function the string store करून गेतली ठीक है str मदे string store के लिए जैसे आपन str upr ला call देला होता तसा स्वरी str upr ला call देला होता त्यास पर दतीन str upr ला आपन call देला है upper case string is percentage and str upr of string जी string आप लेला upper case मदे convert करा है कराई चया है ती string आपन काई के लिए str upr है function ला पास के लिए निती string आप लेला uppr case मदे convert करून देली जाहे तर example मदे आपन पवुशक को कि enter the string user पर लो इंटर करून गेतली ट्रेनिंग इस ट्रेनिंग कशा मदे आहे तर completely lower case letters मदे आहे तर आप लेला काया करा चाहे है capitalize करा चाहे क्यों uppr case मदे convert करा चाहे तर by using str upr function आपन के लिए लेला है तर आपके string इस ट्रेनिंग जेकी काया है है completely capital letters मदे तला जापन मनतो uppercase letters तर एका दी दिलेली string आपने lower case मदे convert करा चाहे तर आपको काया उसकर तो str lwr function और दिलेली string है uppercase मदे convert करा चाहे तर str upr function तर काई key points पोगया पाई using library functions for string operations it is possible to provide simplicity in programming ठीक है तर जेका library functions आपने प्रोग्राइड के लिए तेचा मदे आपले प्रोग्राम मांदे simplicity यूशकते मां जे code लिएड का function आपने use करतो लाबरी जे string length calculate करने साथ आसेल क्यों string reverse करने साथ आसेल तर तेता code आपने यूशकतो जेजर माला string calculate तेची length calculate करा चे तर में काय करूशकतो माला indexing माहे तेथ के आरे चा indexing 0 to n-1 पर रेंत जाता मां तेची में length calculate करूशकतो easily ठीक है by using while for the length calculate करूशकतो कि तेचा माधे किती character साहेद ठीक है जिवड़े character सासेल तेवडी माची length आसेल तेची साथी में code लिएखुचतो कि वह काने particular string आसेल तर तेची माले एक दाका length मिला ली टो लेंते मिला लिकि मेंट श्र्रिं ला reverse पन करूशकत को मैं जे last पोजेशन ला character है ते first पोजेशन ला में print करूशकत कहते store कर निगेधा को शक्तो स्रिंग ला possible क्ति कॉनकाटनेट करूशकतो particular में दूसरी स्दिंग में copy करूशकतो ठीक है मंजे सगले ऑपरेशन्स मी बाय उजिंग स्वताचा कोड अपन गया कुर शक्तो लिव शक्तो बन ज़र आपन लाबरी फंक्शन्स यूज करता सेल तरह आपने लागतो कोड लिहाई ची गरज नहीं करन्द जोड़काय तेची को राइट टू परफां आपरेशन्स ओन श्ट्रिंग मैंजे लेंद्स कालकूलेट कराई ची तरह बापन जास्तों को लिए ची गरज पड़त नहीं तरह जेका ये लाबरी फंक्शन्स परवाइड के लिए चीने तरह तेक वन कुन त्याहे तरह पहले ये लियन जिके लेंद एंट देह कोलेट करने साथ यूज़ करता अपकन नेक्स्ट आ है STR CPY नो कोपी करने साथ मज़े सॉर्स लिग के ं देस्टिनेश स्टिंग मधे कोपी करने साथ आपन STR CPY है function यूज़ करतो strcad जावस आपलाई दोन श्रिंग एक में काना कॉन्क्रेट नेट कराया चाहिए जोड़ा जासते यह उसका युज करता आपन strcad strcmp जावस आपलाई दोन श्रिंग कंपेर करा चाहिए दोन श्रिंग एक्वल आहे तका तो यह उसका आपन युज काहा करतो तर strcmp strc and second string compare के लिए जातील आणि तसा result जो आसेल तो आपलेला return केला चाहिए तर दोन श्रिंग एक्वल आसेल तर रिजल्ट काहा चाहिए जीरो आसेल ठीक है अनि जर दोन श्रिंग एक्वल नसेल तर नौन जेरो result आपलेला return केला जाहिए नेक्स्ट आही strrv देलेली श्रिंग करें चाहिए ऐसर आपनें गयूफ क्यों श्रिंग Reward क्रेंटर करें जांव कालाई जाहिए । глट्च बिटी आयॵर्स देल चाहिए Volt काहते चाहिए उनली स्लीबर्म साथ तो इस्टी आर यू पी आर ठीक है तर यह बहुड ही फॉंक्षन सा अप्ले ला सी निय प्रोवाइड के लिए जी के आपन मोस्टली यूज करता शतो अपला प्रोग्राम लेने साथे आणी सिंप्लेसिटी प्रोग्रामिंग मदे अन्ने सथी तरहे फंक्शन दर यूज करा जाए तरह आपकेला सिंपली काया करो लागे एश इंक्लूड दिसके आपन प्रिंटेप्स कैने भी यूज करने सथी एस्टी आउड़ फाइल इंक्लूड करतो क्यों मैथेमेटिकल फंक्शन सथी और यूज फंक्शन सापन यूज करताता सेल आपने काय काय करो लागत कि 스्रिंग.h आपने प्रोग्रामिंदे प्रोग्रामिंदे आपने इंक्लूड करा लागते मनझे जे फंक्शन साच त् ibaब्स्तिन अच्ष्यो ओड़तए आपना प्रोग्रामिंदेनjal यूज करो शकती हूँ, बढ़ लासेल तो नक्की लाइक करा शेर करा अने आपले माराथी प्रोग्राम मरें इंट्यूब चैनल आ सबसक्राइब कराँ next lecture मदे आपन पाणा रहोत कि structures जसेके आ रहे मदे आपन पाई लग कि आपन आरे कायततर homogeneous Multiple type छे value is store करा जसतेद ठीक है? Different type छे value is store करा जसतेद तरत्य आविस आपन काविस करतो Structure जेकी User Defined Data Type है आपन तेला मनतो ठीक है? तरत्या चाजुखा Concept आथों Detail मेदे तेरा लेक्चेर मेदे आपन पाना रहो Thank you for watching this video